बॉलिवुड के नामचीन अक्टर शत्रुगन सिधा ने अपनी निजी जिन्दगी के कई राज खोल दिया है यहाँ पिछले दिनों वो जो है अरवाज खान के शो में पहुँचे और वहाँ उन्होंने अपनी शादी, अफेर, समय तमाम बाते की और अपनी जिन्दगी के बारे में कई सारी बाते की सबसे पहले तो उन्होंने ये बताया कि वो जब बॉलिवुड में हीरो बनने की चाहर रखने वाले थे तो उनके पिता ने उनसे यही कहा कि तुम क्या भांड का काम करोगे क्योंकि बहुत सारे जो ऐसे जगह हैं देश में जहां ऐसा माना जाता है फिल्मों में काम करना अच्छा नहीं माना जाता कही न कहीं लोग सोचते हैं कि एक मर्द को जो है नाच गाने का काम नहीं करना चाहिए और जब उन्होंने कहा मैं अक्टर बनना चाहता हूँ तो उनके पिता ने जो है उनको बहुत डाटा लेकिन फिर भी वो अपने जिद पे अड़े रहे और रोते हुए जो वो ट्रेन में चड़े थे तो उनकी मुलाकात जो है पूनम से हुई थी पूनम जो है उस समय मॉडलिंग कर रही थी उम्र में भी मतलब उस दवरान वो ट्रेन में रोती हुई दिखी थी और उस वज़ा से जो है शत्रुगन सिना की नजर उन पर पड़ गई दोनों के बीच बातचीत हुए और दोनो उन्होंने फिल्मों में काम करना शुरू किया उनकी पहली सूपर हिट फिल्म थी काली चरन जो की बहुत चर्चा में रही और उस फिल्म में उनकी हिरोईन थी रीना रॉय कहा जाता है कि एक तरफ जो है शत्रुगन सिना पूनम से भी अफेर था उनका दूसरी तरफ वो र रीना रॉय के साथ भी रिलेशन्शिप में थे। जाता है कि पूनम सिनहा से शादी के बाद भी शत्रुगन सिनहा जो है रीना रवाई के संपर्क में थे और ऐसे में उन दोनों के बीच बहुत तनाब भला रिष्टा हो गया था अभी शत्रुगन सिनहा ने इस बात का खुलासा किया कि उनके उपर स्टार्डम इसकदर कि नहीं पूनम जो है वाकई में उनकी सची जीवन संगनी है दोनों के भी बातचीत बंद हो गई थी पूनम उनका घर चोड़के भी चली गई थी तब उनको लगा कि नहीं वो गल्ती कर रहे है फिर उन्होंने जो है रीना रॉय से अपने तमाम रिष्टे तोड़े और फ साथ वो नहीं निभा सके उन्होंने पूनम सिना को अपनी जीवन संगनी बनाया उसके बाद उनके तीन बच्चे उए उनके जुड़वा बेटे हुए लवकुष और उसके बाद सुनाक्षे सिना आई सुनाक्षे सिना जो है बॉलीवूड में बड़ी एक्ट्रस बनी वह इसे उनकी कहानी बहुत सारे राज उन्होंने अरवाज खान के शो में खोले हैं लेकिन यहां जो उन्होंने अपनी पत्नी को तलाग देने वाली बात कही उसकी जो है सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है